हेलो गुड बॉर्निंग इस्टूडेंट्स मैं माधुकर हैलापटेक्निक कॉलेज कोटा कमर्शल आर्ट से फर्स्टर के लिए लेक्चर त्यार किया है इसमें हम जानते हैं राग माला के पारे में राग माला दो शब्दों से मिलकर बना है राग और माला यानि जो संगीत के शेत्र में प्रसित राग गाय गये हैं उनके उपर उस समय राजाओं के सणरक्षन में जिन चित्रों की रचना की गई उनको राग माला कहा गया तो जानते हैं हम राग माला के बारे में आप इस वीडियो लेक्ट्चर में आप मेरे चित्र देख रहे हैं जो रागमाला पर बने है और जान रहे हैं रागमाला के बारे में संगीत रतनाकर भारतिय रागों के वर्गी करन पर बारवी शताब्दी का एक महचपून गंत है गंत का नाम है संगीता रतनाकर जिसमें पहली बार प्रतेक राक के पीठा सेन देवता का उल्लेग है चौध वि शताब्दी के बासे उन्हें ठ्ध्यान चिंतन के लिए संस्करत में छंदों में वर्णित किया गया था किरको रागों को और बाद में चित्रों की एक श्रंखला में चित्रित किया गया जिसे राग माला चित्र कहा जाता है रागमाला की कुछ सर्व स्रेष्ट उपलब्ध रतियां सोलवी और सत्रवी शताब्दी से हैं जब सोलवी शताब्दी तक साही सर्रक्षन के रूप में ये विक्सित कुई हाला की बाद में ये धीरे धीरे फीका पड़ता गया रागमाला चित्रों में रागमाला नामक, विभिन, भारतिय, संगीत विध्याओं को दर्शाते हुए रागमाला या रागों की माला पर आथारिद मथ्य युगीन भारत के चित्रों की एक श्रंखला है वे मत्य कालीन भारत में कला, कवीता और शास्त्रिय संगीत के समा मेलंक के शास्त्रिय उध्यारन के रूप में खड़े हैं सोलवी और सत्रवी शताब्दी में शुरू होने वाली भारती चित्रकला के अधिकांश विध्यालों में आपको मालूम है कि जो भारती चित्रकला है वो विध्यालों में पढ़ाई जाती थी वही पर रागमाला चित्रों का निर्मार हुआ और आज के हिसाब से उन रागमालों का नाम पढ़ा पहाडी रागमाला, राजस्थान रागमाला, राजपूत रागमाला, दककन रागमाला और मुगल रागमाला 1570 इस्ट्री में भारत में रीवा के एक पुजारी शेमकर्ण ने शेमकर्ण पुजारी का नाम है जो रीवा का था संसकत में रागमाला पर एक कावे पाठ संकलित किया उन्होंने कावे पाठ की रचना की जिसमें 6 प्रमुख रागों का वर्णन है रागमाला में 6 प्रमुख राग गाए गए है पहला राग है भैरव, मालकोशिका, हिंडोला, देपक और श्री और मेखा ये कोल मिलाकर 6 राग है इन रागों की पाँच रागिनी और आठ राग पुत्र है रागश्री को छोड़ कर क्योंकि रागश्री में छे रागिनी और नो राग पुत्र है बाके सब में पाँच रागिनी और आठ राग पुत्र है इस प्रकार से 86 यानि 86 से सर्दस्यों का एक रागमाला परिवार बना रागमाला की अधिकांश, विलक्षन, रजनाएं दक्कन शैली से है जहां बीजापूर के इबराहिम आदिल्शा, दित्य, स्वेम भी एक अच्छे चित्रकार थे हालक के कुछ राजपूर शैली में भी मोजूद है जिन में से चामवड के एक कलाकार का नाम, चामवड एक जगह है वहाँ के एक कलाकार है साहिब दी, उनकी बहुत फेमस पेंटिंग है इस्कूल आफ पेंटिंग जो लेवार में बनाई है जिसका रागमाला जो श्रंखला है वो दिनांग 1628 अंकित है और वो भारत के राष्टिय संग्राले में अभी भी मोजूद है इन पेंटिंग में परतेक राग को एक रंग, मनुदशा, एक नायक, नाइका की कहानी का वर्णन करते वे चित्रित किया गया है यह मौसम और दिन और रात के समय को भी इसपष्ट करते हैं जो भी रागमाला के चित्र है, वो दिन के लिए बने हैं, या रात के लिए बने हैं, या किस मौसम के लिए बने हैं, और कौन से राग के लिए बने हैं या हर चित्र इसपष्ट करता है, जिसमें एक विशेश राग गाया जाता है और अंध में अधिकान चित्र भी राग से जुड़ेवे निशोष्ट हिंदू देवी देवताओं का सीमांकन करते हैं यानि बताते हैं जैसे भैरव या भैरवी में शिव को बताया है और श्री राग में देवी को बताया है चित्रन केवल रागों का वर्णन करते हैं बलकि उनकी जो पत्निया है यानि रागिनिया है और उनके कई पुत्र हैं जिने राग पुत्र का आगया है का भी चित्रन करते हैं इसमें रागमाला के चित्रों में और बेटिया राग पुत्री बताई गई हैं उनका भी चित्रन किया गया है रागमाला में मुझूद छे प्रमुख राग बहरव, देपिका, श्री, मालकोसा, मेखा और हिंडोला है और इन्हें वर्ष के छे मौसम जैसे ग्रीश, मानसून, शरद्रितू, प्रारंबिक सर्दियों, वसंत के दोरान गया गया राद्पुश हली में जो चित्र बने हैं उसमें मुगल काल में मेवार और अक्वर के दर्बार के बीच एक सांस्कर्तिक पर्तीस परदा हमेशा चलती रहे मेवार के और अक्वर के दर्बार के बीच मारन प्रताब के काल में निसारदी नामक चित्रकार ने चांवड में रहकर जिन चित्रों की श्रंखला रची वैरागमाला के नाम से इतिहास प्रसिप्त हो गई निसारुतिन ने अपने चित्रों पर निसारुति के नाम से हस्ताक्षर किये हैं उसने अपना सरजन 1596 से आरम किया और 1605 तक लगातार चित्रों का निर्मान किया यानि उनके चित्रों का निर्मान दो महारानाओं के कारेकाल में तूरा हुआ इसे महाराना प्रताप ने आरम किया और महाराना अमर सिंग के शाशनकाल में पूरा हुआ रागमाला की इस चित्र शंखला के बाद और जगे भी रागमाला की चित्र शंखलाएं रची गई मेवार में भी एक दूसरी रागमाला की रचना हुई जिसे साहिब दिन में तयार किया यनि दो रागमाला चली है एक मिसार्दी की और एक साहब दिन की ताज़ुप इस बात का है कि रागमाला के नाम से कृतियों का सुलजन अक्पर के दर्बार में हुआ प्रसित गायक तांसे और विठल पुंड्रिक ने रागमाला नाम से पुस्त के लिखी पुस्त के लिखी है गायक तांसे ने और विठल पुंड्रिक ने रागमाला के नाम से पुस्त के लिखी विठ्छल पुंड्रिक को जैपूर के कच्छ वहा वन्षि का सनरक्षन प्राप्त था कच्छ वहा वन्षि था जिसके जो राजाओं के आधीन उन्होंने विठ्छल पुंड्रिक ने पुस्त के लिखी रागमाला पर और तानसेन को अकबर का याने अक्बर के संरक्षन में मगर इस क्रती पर चित्रों के श्रंखला खड़ी करने का श्रे मेवाण को मिला मेवाण को यूदो मुगल नीती विरोधी माना गया मगर इसी धर्ती पर रागमाला रची गए मैं दोनों सत्ताओं के बीच टक्राव के दौर में सर्जन का संकल्प का जो सुख है और जो सोहादाव है वो इन दोनों सत्ताओं के बीच में रखा गया पर कोई टक्राव नहीं यह श्रंखला बहुत चर्जिब रहे कम से कम इसमें 42 चित्र बने यह 6 राग और 36 रागनियों से के थे मारू राग के चित्र पर तो भारतिय डाग अगर तार विभाग ने डाग टिकट भी जारी कर दिया मारू राग के उपर गुजरात के मूल की इस रागनी में नायक नाईकक को तामबूल दे रही है और सोठी गीतों में इस प्रकार की मनुहार परंपरा है कि गीतों के राग कभी सोठी के नाम से रिख्यात रहे यह सोचने की बात है तो आज हमने जाना रागमाला और रागमाला के चित्रों के बारे में ओके थैंक्यू